दिशा रवि की गिरफ्तारी को लेकर जारी सियासत पर दिल्ली बीजेपी के सदर आदेश गुप्ता ने कहा कि जो बातें बीजेपी पहले से बता रहे थे वो आज साफ हो गई हैं। toolkit ने जो साजिश रची वो अब सबके सामने आ गई है।
toolkit अभियान को लेकर जिस तरीके से दिशा रवि की गिरफ्तारी के बाद अब सियासत शुरू हो गई है, हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं दिल्ली बीजेपी अध्यक्ष आदेश गुप्ता। आदेश जी, दिशा रवि की गिरफ्तारी के बाद सियासत जोरों पर देखने के लिए मिली, क्या कुछ कहना चाहेंगे? क्योंकि जिस तरीके से 26 जनवरी का मामला हुआ, अब आप क्या देखते हैं इस तरीके से?
देखिए, जो बातें पहले हम कहते थे, आज वो बातें स्पष्ट दिख रही हैं। मैं समझता हूं कि दिशा रवि की गिरफ्तारी हुई है और toolkit ने जो षड्यंत्र रचा है वो सब अब सामने आने लगा है। जो लोग पहले उस किसान आंदोलन को हवा दे रहे थे, जो उनका समर्थन करने के लिए गए थे, आज उनके चेहरे बेनकाब हो गए हैं। जब 26 जनवरी को दिल्ली को अराजकता की स्थिति में डालने की साजिश थी, देश के तिरंगे का अपमान करने की साजिश थी, भारत को कमजोर करने की साजिश थी, भारत के अंदर सामाजिक सद्भाव को बिगाड़ने की साजिश थी, जब ये साजिश बेनकाब हुई, toolkit जिसमें दिशा रवि अभी और भी काफी गिरफ्तार होने हैं, और जो लोग 26 जनवरी की घटना की मुंह बंद करके निंदा कर रहे थे या चुप थे, वो आज दिशा रवि की गिरफ्तारी के बाद, चाहे वो राहुल गांधी हों, वो प्रियंका गांधी हों या आम आदमी पार्टी के लोग हों, वो आज कह रहे हैं कि दिशा रवि को छोड़ देना चाहिए। आखिर आप किसके साथ हैं? दिशा रवि ने वो काम किया है जो देश को अस्थिर करने का, खालिस्तानी ताकतों के साथ मिलकर देश को अस्थिर करने का षड्यंत्र रचा, सोशल मीडिया पर भारत की छवि को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खराब करने का काम उन्होंने किया है, भारत को बदनाम करने की कोशिश की है, एक अक्षम्य अपराध किया है। और मैं समझता हूं कि पुलिस और जांच एजेंसियां उसकी इन्वेस्टिगेशन करेंगी। लेकिन आज ये बात स्पष्ट है कि जो लोग इनके समर्थन में आज खड़े हो रहे हैं, वो सिर्फ उनके समर्थन में नहीं, आज पाकिस्तान भी दिशा रवि के समर्थन में है। तो आप किसके समर्थन में हैं? आप जो पाकिस्तान कह रहा है उसी, उसी का समर्थन राहुल गांधी कर रहे हैं, जो पाकिस्तान कह रहा है वही प्रियंका कह रही हैं, जो पाकिस्तान कह रहा है वही आम आदमी पार्टी के लोग कह रहे हैं। इसका अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ यही है कि आप उन ताकतों से कहीं ना कहीं मिले हुए हैं। और मैं आज जो देश के विपक्षी दल हैं, उनके बौनेपन की हद हो गई है कि वो आप राजनीति, राजनीतिक स्वार्थ के चलते देश को कमजोर करने की साजिश कर रहे हैं, देश को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। ये देश की जनता देख रही है और कभी माफ नहीं करेगी उनको।
तो आपने देखा, ये थे हमारे साथ बात करने के लिए दिल्ली बीजेपी के अध्यक्ष आदेश गुप्ता जी, जिनका कहना है कि जिस तरीके से दिशा रवि की गिरफ्तारी के बाद सियासत हो रही है, सिर्फ वही लोग बौखलाए हुए हैं जो उन लोगों के साथ उपद्रव में शामिल थे। कैमरा पर्सन नरेश के साथ RachnakiNews 18 दिल्ली।